जैस्री राम भक्त जनुर प्यारे भक्तो ब्रह्म महुर्त में घर के दर्वाजे पर खड़े होकर ऐसे प्रार्थ न करें तुरंत एक्छा पूरी होई बक्तो ये तो आप जानते हैं कि ब्रह्म महूर्थ बहुत ही सुम महूर्थ होता है इसको किस जी पूछने के आवस्यक्ता नहीं जानने के आवस्यक्ता नहीं सभी जानते हैं कि ब्रह्म महूर्थ में देवी देवता स्वेम भगवान बिच्रन करते हैं इस समय में और अपने भक्तों की मनो कामना पूरी करते हैं जिसकी जो भी मनो कामना होती है और वह यह भी देखते हैं कि इस समय में कौन मेरा भक्त क्या कर रहा है सो रहा है जाग रहा है नाम जब कर रहा है ध्यान कर रहा है जैसा वह देखते हैं वैसा ही उसको फल प्रतान करते हैं और देरी नहीं करते हैं क्योंकि वह समय ही इस तरह का है कि हमारे रिशीमनी संत मात्म ब्रह्म मूर्थ में ही उठते हैं और अपना नाम जब ध्यान भजन वह उसी समय में करते हैं और यह वास्तम में ही हमारे 24 घंटे में सर्वोत्तम समय होता है तो भक्तो ब्रह्म मूर्थ में उठना ही बहुत बड़ी बात होती है तो भक्तो हम आपको यह बता देना चाहते हैं कि अगर आप ब्रह्म मूर्थ में जगते हैं तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं जगते हैं तो आप ब्रह्म मूर्थ में जगें और आपकी कोई भी इक्छा है तुरंत पूरी होगी आप इस तरह से परम्पिता परमात्मा से प्रार्थना करें क्योंकि आपने सुना भी होगा पहले बुजर्ग लोग ब्रह्म मूर्थ में उठते थे और गाउं में तो आज भी ज़ातर उठते हैं लेकिन पहले में और आप में बहुत फर्क पड़ गया है जो जवान जन्नेशन है वह तो देर तक ही सोते हैं लेकिन आज कल गाउं के बुजर्ग भी जल्दी ही उड़ जाते हैं उनका समय वही होता है तीन बजे चार बजे पांच बजे इसके बाद में वो सो नहीं पाते हैं क्योंको उन्होंने ऐसा अभ्यास बना रखा है तो भक्तो आप इस चीज का ध्यान करें कि ब्रह्मबूर्त जब इतना पावर्फुल है और उसमें भगवान और भगवान की सक्तियां स्वेम बिचन करते हैं तो उस समय हमारी जो भी इच्छा है वह क्यों नहीं पूरी होग लेकिन भक्तो हम ऐसा कर नहीं पाते हैं और वह भी घर के दरवाजे पर खड़े हो करके भक्तो आप भगवान से सुबह ब्रह्मूर्थ मोठ करके और प्रति दिन दरवाजे पर खड़े हो करके और भगवान से यह प्रार्थना करें यह परमपिता परमात्मा मैं तेरा शरीर दिया, मैं कोटी-कोटी नमन करता हूं पर महत्मा तुझे, और दूसरी बात यह है, कि यह भगवान आपने मुझे ब्रह्म उर्थ में उठने का मौका भी दिया, यह भी आपने कृपा की, आपने मेर पे इतनी कृपा की है, तो मेर पे आप इतनी कृपा करें, कि मेरी यह इक्षा है, यह भी पूरी करें, लेकिन ध्यान रहे, इक्षा आपने कैसे बोल ली हैं, जब आप दरवाजे पकड़े हुए हैं, पहले भगवान का धन्यवाद कर दिया, और उसके बाद में आपने अपने स्वांस को खीचा, और खीच कलके उसको रोक लिया, जिस समय आपका स्वांस रोका हुआ है, उस समय आप अपनी इक्षा अपने मन से बोल दें, कि यह परमात्मा मेरी इक्षा पूरी करें, उसके बाद में फिर स्वांस छोड़ दें, दुबारा फिर स्वांस लें, इस तरह से स्वांस रोक करके फिर आप अपनी इक्षा बोलें, इस तरह से आपने कम से कम पाँच बार भगवान को अपनी इच्छा बोलनी है, स्वांस खीचनी और रोकनी है, और रोक करके उसको कम से कम पाँच बार बोलना है, स्वांस आपकी जब रोकी रहेगी, उस समय परमात्मा समझो कि आपके अंदर प्रिकट हो चुके हैं, और जब आप बोलेंगे और मन से बोलेंगे, लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, कि आपका मन केवल आपकी इच्छा बोलने पर ही होना चाहिए, और कहीं मन नहीं होना चा जो आप इक्छा बोल रहे हैं, आपके मन में केवल वही रहे, और स्वांस थमी रहे, तो भक्तो हम आपको विश्वास दिलाते हैं, कि आपकी हर इक्छा, कोई भी इक्छा है, वह तुरंत पूरी होगी, और अगर पूरी नहीं होती है, तो जब तक आपकी इक्छा नहीं प पताया है आप करेंगे तो अवस्य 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 पूरी होगी तो भक्तों आसा करते हैं अपनी इच्छा पूर्ती के लिए आप ऐसा जरूर करेंगे अब हम अपनी बाणी को विश्राम देते हैं जया स्री राव